Hello guys, welcome back to Tellywood updates. इस वीडियो में sab tv के सीरियल vanshaj के बारे में बात करने जा रहे हैं। पिछले कुछ टाइम से, पिछले कुछ हफ्तों से जब से सीरियल में कुछ नए चेंजेस देखने को मिल रहे हैं, तब से सीरियल की टीआरपी में भी काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस हमें देखने को मिली है और लोगों की तरफ जो जो रिव्यूज़ आ रहे हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव आ रहे हैं और लोगों को जो स्टोरी ने नया रूट लिया है वो काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रहा है। तो ये कई बार मिसफायर भी हो सकता होता है because कई बार लोगों को पसंद नहीं आती नई स्टोरी। तो यहाँ पर जो चेंजेस आए हैं स्टोरी में वो तो पसंद आ ही रहे हैं, उसके साथ मल्टीपल नई एंट्रीज और नए चेहरे भी हमें देखने को मिले हैं vanshaj serial में। उन्हीं में से एक नई एंट्री के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं और उनके कैरेक्टर में थोड़ी डिटेल में जाने वाले हैं और आने वाले एपिसोड में आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं उनके कैरेक्टर के साथ। यानी कि srishti वर्मा का जो कैरेक्टर है, यानी कि ये जो नई इंट्रोडक्शन हुई है srishti वर्मा नाम के कैरेक्टर की और उत्कर्षा नायक इस कैरेक्टर को प्ले कर रही हैं। कोयल की मदर का रोल ये प्ले कर रही हैं और इनकी एंट्री जो हुई है सीरियल में, इनकी नई एंट्री से भी इनके नया कैरेक्टर जो है सीरियल में काफ़ी ज़्यादा ड्रामा, काफ़ी ज़्यादा इंट्रीग और एक्साइटमेंट लेकर आने वाला है और काफ़ी ज़्यादा सस्पेंस लेकर आने वाला है। तो निशा नागपाल की मदर का कैरेक्टर यानी कि कोयल की मदर का जो कैरेक्टर है वो अपने पति के मर जाने के बाद ये पॉलिटिकल स्पॉटलाइट के अंदर आ जाती है, काफ़ी ज़्यादा बड़े सपने लेकर। वैसे उसको ज़्यादा एजुकेशन नहीं मिली है बचपन में, ज़्यादा बड़े-बड़े स्कूल वगैरह में ऐसे नहीं पढ़ी है और ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं है, but at the same time पढ़ाई लिखाई ना करके भी उसकी जो इंटेलेक्ट है यानी कि वो काफ़ी ज़्यादा दिमाग उसका तेज़ है और काफ़ी ज़्यादा चालाक टाइप का नेचर है और वैसे काफ़ी समझदार भी है और कई चीज़ों की बिजनेस टाइप में जो भी हमें वैल्यू चाहिए होती है और जो भी इंटेलेक्चुअल चाहिए होती हैं पॉलिटिक्स वगैरह में वो सब वो रखती हैं।
क्वालिटीज
उनके इस सीरियल में आने से जो दूसरे कैरेक्टर्स के डायनामिक्स हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा शिफ्ट करने वाले हैं, because इनके जो भी सीरियल में आगे चलकर फैसले रहेंगे वो स्टोरी लाइन में काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट डालने वाले हैं इनके आसपास वाले जो कैरेक्टर्स हैं उनके रिवॉल्विंग। इनका कैरेक्टर इस तरह का है कि अपनी बेटी कोयल के लिए कुछ भी कर सकती हैं, उनका फ्यूचर प्रोटेक्ट करने के लिए किसी भी हद तक जा सकती हैं, काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है और काफ़ी ज़्यादा कंट्रोलिंग भी है और इसी चीज़ से इनके जो कैरेक्टर है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस भी ऐड होती है। srishti का जो कैरेक्टर है वो उत्तर प्रदेश से बिलोंग करता है और इसी करके वहाँ पर वुमेन को ज़्यादा पढ़ाया नहीं जाता और उतनी ज़्यादा एम्पावरमेंट नहीं होती वुमेन को लेकर, लेकिन ये सब के चलते हुए भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग वुमेन है। इसी करके इनका जो बैकग्राउंड है वो काफ़ी ज़्यादा इस तरह से काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस करी हैं इन्होंने और वो सब भी शो किया जाएगा। तो काफ़ी ज़्यादा एक स्ट्रॉन्ग लेडी का कैरेक्टर ये प्ले कर रही हैं। ये खुद एक पॉलिटिशियन तो नहीं है लेकिन ये सारी क्वालिटीज़ रखती हैं कि अपने साथ वाले को कंप्लीट एक पॉलिटिशियन में टर्न कर सकती हैं, यानी कि इस जो एम्पायर है महाजन एम्पायर उसका राजा या फिर रानी बना सकती हैं। तो इनको शूट स्टार्ट हुए ऑब्वियसली कुछ टाइम हो गया है और इनका ये कहना है जो सीरियल की शूटिंग लोकेशन है वो बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है और ये जो कैरेक्टर है इनके लिए कंप्लीट सरप्राइज़ था और इतना बढ़िया कैरेक्टर है इस करके इन्होंने लिया। शूटिंग करके भी काफ़ी ज़्यादा इंजॉयमेंट हो रही है because Mumbai से थोड़ा दूर है सेट और जो सारे कास्ट एंड क्रू हैं जहाँ से आते हैं, यानी कि कुछ टाइम ट्रैवल करके अपने सीरियल के सेट की ओर तक पहुँच पाते हैं और वहाँ पे इनकी जर्नी भी काफ़ी ब्यूटीफुल रही होती है। ये इनका कहना है vanshaj की शूटिंग को लेकर। कमेंट्स में बताइए नए एपिसोड्स आपको कैसे लग रहे हैं और अपकमिंग एपिसोड्स के लिए एक्साइटेड हैं या फिर नहीं। एंड सारी अपकमिंग vanshaj की story updates, latest news, TRP updates पाने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए। हमें SCRIBE करके बेल नोटिफिकेशन दबा लीजिए ताकि आप कोई भी न्यूज़, कोई भी खबर बिल्कुल भी मिस ना कर पाएँ। फिलहाल के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए चलता हूँ, गुड बाय।